वेलकम स्टूडेंट्स आशा किरन चैनल पर आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको एक सिक्षा प्रत कहानी सुनाऊंगी जिसे आप अपने विद्याले की प्राथना सभा के विशेश कारेक्रम में भी सुना सकते हैं जब आपके स्कून में मौनिंग असेंबली होती है और आपको कोई भी स्पेशल आइटम प्रस्तूद करने के लिए कहा जाता है तो आप इस कहानी को भी वहाँ पर सुना सकते हैं पहले मैं इस कहानी को आपको पढ़के सुनाऊंगी और फिर आपको बताऊंगे कि आप कहानी को कैसे प्रार्थना सभा में सुना सकते हैं अपने शक्तों में तो चलिए शुरू करते हैं अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब की राइड साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजे ताकि मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन्स आपको मिल सकें तो चलिए शुरू करते हैं कहानी का कहानी का नाम है सब्र का महत्व ये कहानी बहुत ही पुरानी है उस समय महात्मा कौतमबुद पूरे भारत वर्ष में घूम घूम कर बौद धरम की सिक्षाओं का प्रसार कर रहे थे धरम परचार के सिलसले में वे अपने कुछ अन्यायों के साथ एक गाउं में घूम रहे थे काफी देड़ तक भ्रमन करते रहने से उन्हें बहुत प्यास लग गई थी प्यास बढ़ता देख उन्होंने एक सिशे को पास की गाउं से पानी लाने के लिए कहा सिशे जब गाउं में पहुँचा तो उसने देखा कि वहां एक छोटी सी नदी बह रही है जिसमें काफी लोग अपने वस्तर साफ कर रहे थे और कई अपने कायों को नहला रहे थे इस कारण नदी का पानी काफी गंदा हो गया था सिशे को नदी के पानी का ये हाल देख लगा कि गुरु जी के लिए ये गंदा पानी ले जाना उचित नहीं होगा इस तरह वह बिना पानी के ही वापस आ गए लेकिन इधर गुरू जी का तो प्यास से गला सूखा जा रहा था इसलिए उन्हें उन्होंने पानी लाने के लिए दूसरे सिशे को भीजा इस बार वह सिशें उनके लिए मटके में पानी भर कर लाया यह देख महत्मा बुद्ध थोड़ा आश्चारे चकित हुए उन्होंने सिशे से पूचा गाओं में बहने वाली नदी का पानी तो गंदा था फिर ये पानी कहां से लाई सिशे बोला हाँ गुरू जी उस नदी का जल सही में बहुत गंदा था परंतु जब सभी अपना कारे खतम करके चले गए तब मैंने कुछ देर वहां ठहर कर पानी में मिली मिट्टी के नदी के तल में बैटने का इंतजार किया जब मिट्टी नीचे बैट गई तो पानी साफ हो गया वही पानी लाया हुँ महात्मा बुद्ध सिश्य का यह उत्तर सुन कर बहुत खुश हुए तथा अन्ने सिश्यों को एक सिख्षा दी कि हमारा जीवन भी नदी के जल जैसा ही है जीवन में अच्छे करम करते रहने से यह हमेशा शुद बना रहता है परन्तु अनेकों बार जीवन में ऐसे भिक्षन आते हैं जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से घिर जाता है ऐसी अवस्था में जीवन समान ये पानी भी गंदा लगने लगता है इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें जीवन में दुख और बुराईयों को देखकर अपना सहास नहीं खोना चाहिए और धैरे रखना चाहिए गंदगी समान ये समस्याई स्वेम ही धीरे धीरे खतम हो जाती है बच्चो आप ये कहानी अपनी प्रारतना सभा में पढ़कर भी सुना सकते हैं जैसे मैंने आपको पढ़कर सुनाई लेकिन आप इसे याद करके अपने शब्दों में भी प्रस्तुद कर सकते हैं जैसे कि अगर हमें यह कहानी सुनानी है तो हमें जरूरी नहीं कि जैसे लिखा हुआ है वैसे ही हम इसको पढ़ते जाएं। हम इसको अपने शक्तों में भी बता सकते हैं और अपनी हिसाब से कहानी को सुना सकते हैं। जैसे यह कहानी बहुत ही पुरामी है। उस समय महात्मा पूरे देश में, पूरे भारत में घूम खूम कर बहुत धरम की सिक्षाओं का प्रसाद कर रहे थे धरम परचार के सिलसिले में वे अपने कुछ सिश्यों के साथ एक गाउं में घूम रहे थे अनुयाई क्या होते हैं सिश्य तो वो अपने सिश्यों के साथ एक गाउं में घूम रहे थे काफे देर तक घूमते रहने के से उन्हें बहुत प्यास लग गई थी और जब उनके प्यास बहुत बढ़ गई तो उन्होंने अपने एक सिशे को पास के गाउं से पानी लाने के लिए कहा सिशे ने उनकी आग्या का पालन किया और सिशे जब गाउं में पहुचा तो उसने देखा कि वहाँ एक छोटी सी नदी बह रही है और जिसमें काफे लोग अपने कपड़े धो रहे थे और कई अपनी गायों को भी नहला रहे थे और इस कारण नदी का पानी बहुत गंदा हो गया था सिशे को नदी के पानी का ये हाल देखा तो उन्होंने सोचा कि गुरुजी के लिए पानी ले जाना ठीक नहीं रहेगा इसलिए वे बिना पानी लिए ही गुरू जी के पास वापिस आ गया लेकिन गुरू जी को तो बहुत प्यास लगी थी और प्यास के मारे उनका गला भी सुखा जा रहा था इसलिए फिर से उन्होंने एक दूसरे सिशे को भूद भेजा और कहा कि मेरे लिए पानी लेकर आओ और वह सिशे गया और गाउं से ए नदी से पानी मटके में भरकर ले आया ये देख महात्मा बुद थोड़ा हैरान हो गए क्योंकि पहला सिशे तो पानी भरकर नहीं लाया था उसने बताया था कि नदी का पानी गंदा है लेकिन दूसरा सिशे जो है वो मटके में पानी भरकर ले आया था तो उन्होंने सिशे से पूछा कि गाउं में भेने वाली नदी का पानी तो बहुत गंदा था फिर तुम ये पानी कहां से लए तो सिश्य क्या बोला हाँ गुरुजी उस नदी का पानी बहुत गंदा था परन्तु जब सभी अपना काम खतम करके अपने अपने घर चले गए तो मैं वहाँ थोड़ी देर रुक गया और पानी में मिली मिट्टी का नीचे बैठने का अत्मा बुद्ध सिश्य का यह उत्तर सुनकर बहुत खुश हुए और उन्होंने उसे साभाशी दी और अन्य सिश्यों को एक सिख्षा दी कि हमारा जीवन भी नदी के जल जैसा ही है अगर जीवन में हम अच्छे काम करते रहेंगे तो यह हमेशा शुद बना रहेगा परन तो अने को बास जीवन में ऐसी क्षंट भी आते हैं जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से घर जाता है ऐसी अवस्था में जीवन समानिय पानी भी गंदा लगने लगता है और इस काहानी से हमें क्या स्थीख मिलती है कि हमें जीवन में दुख और बुराईयों को और धहरे रखना चाहिए जिसे आप English में patience भी कहते हो हमें patience रखनी चाहिए धहरे रखना चाहिए सब्र रखना चाहिए गंद की समान ये समस्याई स्वेम ही धीरे धीरे खतम होती जाती है तो हमें जीवन में बहुत सब्र रखना होता है जिससे कि हम जो है समस्याओं को ध्या से देखें और उन्हें तुलजाने का प्रेतन करें धन्यवाद बच्चों अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह की और भी अच्छी वीडियोस मिलती रहें करना ना भूले और अपने दोस्तों को यह वीडियो शेयर करें धन्यवाद बच्चों कर दोस्तों को बिलते ओए जा कि आपको अच्छी वाया था कि मैंज सब्सक्राइब अन्यवार्ड़ के लिए मैंज सब्सक्राइब कर पाना भी इताया यह वीडियो सब्सक्राइब